आज हम यंग एडोलेसेंट बच्चे जो कि लगभग 11 से 15-16 साल की एज में होते हैं, उनके घुटने में एक तरीके की स्वेलिंग निकल आती है, एक तरीके की गांठ जैसी दिखती है जो कि इसी एज में होती है। उससे पेन भी होता है, उनको चलने में लंगड़ाहट भी आती है और काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो इस बीमारी का नाम होता है osgood schlatters disease. इसमें होता क्या है कि जो घुटने में पाली होती है, पाली से नीचे एक लिगामेंट निकलता है, वो लिगामेंट इसी बोन के ऊपर जाके लगता है। इस बोन का नाम होता है tibial tubercle. तो अगर जब पढ़ते हुए बच्चे होते हैं जिनमें बहुत तेज़ी के साथ ग्रोथ हो रही होती है, तो उस पे एक खिंचाव पड़ता है। तो वो जो tibial tubercle होता है वहाँ पे बार बार उनके भागने दौड़ने की वजह से इस बढ़ती हुई उम्र में इन एडोलेसेंट एज के बच्चों में बार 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 रिपीटेटिव माइक्रो ट्रॉमा होते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर ये डिजीज़ हो जाती है, जिसे हम osgood schlatter disease बोलते हैं। तो यानी कि ये एडोलेसेंट एज में ओवर यूज़ की वजह से, बार बार भागने दौड़ने की वजह से होने वाली बीमारी है, जहाँ पे ये जो टेंडन था जिसको हम पेटेलर टेंडन बोलते हैं, वो tibial tubercle पे लगता है और वहाँ पे जो इंजरी होती है उससे इन्फ्लेमेशन होता है जो कि पेन करता है। प्रॉब्लम की मेन जड़ ये है कि जो पेटेलर टेंडन इस बॉन पे लग रहा है, जो कि एक बढ़ते हुए बच्चे की बॉन है, वो उस पर एक खिंचाव डालती है जो कि सारी प्रॉब्लम और पेन और डिफ़िकल्टी करती है। ये जो हिस्सा है तो नी जॉइंट के अंदर नहीं आता है, नी जॉइंट इससे पहले ही ख़त्म हो जाता है, नी जॉइंट के बाहर की प्रॉब्लम है। तो इस पे जो जोर पड़ता है वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ये घुटने की प्रॉब्लम नहीं है, घुटने से नीचे की प्रॉब्लम है। 10 या 11 साल की उम्र तक ये जो tibial tubercle होता है ये अभी तक बोन में तब्दील नहीं हुआ होता है, अभी तक ये कार्टिलेज यानी एक सॉफ्ट स्ट्रक्चर में बना हुआ होता है। धीरे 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 इसमें बोन बननी शुरू होती है और जैसे जैसे बच्चा 18 की तरफ जाता है ये पूरी तरह बोन में बदल जाता है। 10 से 15 साल की एज में ये डेवलप हो रहा होता है और जब 15 साल से 18 साल की एज आती है तो ये पूरी स्ट्रक्चर डेवलप हो जाती है, जिसे हम tibial apophysis बोलते हैं और ये मतलब एपोफाइसिस बोलते हैं इस tibial tubercle को। ये मेन बोन से जाके जुड़ जाती है 18 साल की उम्र तक आते आते। 18 साल की एक बार एज निकल जाती है तो ये वाला हिस्सा पूरी तरीके से टिबिया बोन से जुड़ जाता है, जो बड़े लोगों के अंदर होता है 18 के ऊपर ये बोन जुड़ जाती है मेन बोन से। इसीलिए ये बीमारी ज़्यादा कॉमनली 12 साल से 15 साल की एज के बीच में ज़्यादा देखी जाती है, जिस समय ये बोन तेज़ी से बढ़ रही होती है और ऊपर से इस पर ज़्यादा भागदौड़ की वजह से ज़्यादा खिंचाव पड़ता है और माइक्रो टीयर और माइक्रो ट्रॉमा होते हैं।
और ये ज़्यादातर लड़कों में ज़्यादा जो भाग दौड़ उछल कूद मचाते हैं उनके अंदर ये कंडीशन ज़्यादा देखी जाती है। गर्ल्स में इसका एक अलग एज होती है, वहाँ वो 10 से 12-13 साल की एज में ज़्यादा देखा जाता है और कम देखा जाता है गर्ल्स के अंदर। ज़्यादातर केसेस में तो ये एक ही घुटने में बीमारी मिलती है जहाँ ज़्यादा जोर पड़ता है, पर कई बार ये दोनों घुटने में भी हो सकता है। अगर बहुत तेज़ी के साथ ग्रोथ स्पर्ट हुआ है, बच्चे एकदम तेज़ी के साथ हाइट खींच रहे हैं और भागा दौड़ी उनकी काफ़ी ज़्यादा है, तब ये दोनों घुटनों में भी देखा जाता है। वो बच्चे जो किसी एक्टिव स्पोर्ट्स में, कॉन्टैक्ट स्पोर्ट में ज़्यादा होते हैं, उनको कई बार ये भी लगता है कि चोट की वजह से ना हो, पर ये भागने दौड़ने वाले गेम्स के बाद होने वाली कंडीशन है। डॉक्टरों को पता होती है कि उसी जगह पे पेन हो रहा है, सूजन हो रही है, दबाने पे दर्द हो रहा है, तो पता चल जाता है कि ये osgood schlatter disease ही होगी और उसको फिर एक्सरे से कंफर्म किया जाता है। फिर उस जगह को देखते हैं तो वो अगर एक ही घुटने में है तो वो दूसरे घुटने में वो स्वेलिंग ज़्यादा दिखती है, जिस तरफ प्रॉब्लम होती है वहाँ ज़्यादा बड़ी स्वेलिंग दिखती है और वो हिस्ट्री मिलती है कि जितना ज़्यादा बच्चा भागता दौड़ता है उतनी ज़्यादा इसके अंदर प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि हम हमेशा इसी कंडीशन को माने, कोई इन्फेक्शन भी हो सकता है, उसके अलावा कोई चोट भी लगी हुई हो सकती है, किसी और तरीके की रेयर बीमारी भी हो सकती है, तो उन सब चीज़ों की पॉसिबिलिटी को भी साथ में देखा जाता है। अगर इसमें होम मेड ट्रीटमेंट बहुत दिया जाता है, घर पे डॉक्टर के पास देर तक पहुंचते हैं, तो ये बीमारी काफ़ी लंबी चलती है और इसमें वहाँ पर लगातार उस जोड़ में पेन, सूजन और दर्द होता है, पर प्रॉब्लम जॉइंट के जस्ट नीचे की तरफ है, जॉइंट के अंदर नहीं है। एक्सरे हम करा के देखते हैं तो जो tibial tubercle का हिस्सा है वो लेटरल व्यू में दिखता है, फ्रेगमेंटेशन के साथ साथ एबनॉर्मलिटी दिखती है उसके अंदर। वैसे तो ये जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है बीमारी अपने आप ठीक हो जाती है, पर कई बार अगर इस पर ध्यान ना दिया जाए तो ये लंबे समय तक चल जाती है। ख़ास तौर से यंग ग्रोइंग एज में ये बहुत तेज़ी के साथ प्रॉब्लम क्रिएट करती है अगर इस पर ध्यान ना दिया जाए तो। और जैसे जैसे बच्चे बड़े होते चले जाते हैं बीमारी अपने आप ही ख़त्म होती है। तो ऐसे में डॉक्टर के पास जब पेशेंट आते हैं तो यही बताया जाता है कि आप भाग दौड़ की चीज़ें, स्पोर्ट्स की चीज़ों को थोड़े दिनों के लिए रोक लीजिए और एक्टिविटी को जितना कम से कम हो सकता है उतना रखिए। जितना ज़्यादा घुटने को मोड़ेंगे, भागे दौड़ेंगे, उतना ही ज़्यादा इस पर जोर पड़ेगा, इसलिए रेस्ट करने के लिए बोला जाता है। शुरुआती स्टेज में एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिकेशन दी जाती हैं, ऊपर जो मसल होती है क्वाड्रिसेप्स उसकी एक्सरसाइज और स्ट्रेंथनिंग सिखाई जाती है। ये वो वाला इन्फ्लेमेशन नहीं है कि जहाँ पे लोकल स्टेरॉइड के इंजेक्शन लगाए जाएँ, उससे उल्टी प्रॉब्लम और ज़्यादा हो सकती है। टेंडन जो है पेटेलर टेंडन, वहाँ गलती से इंजेक्शन लग जाए तो वहाँ नेक्रोसिस हो सकती है, उस टेंडन को इंजरी हो सकती है। इन बात कुल मिला के यही होती है कि भागने दौड़ने से मना किया जाता है ऐसे बढ़ते हुए बच्चों को कुछ समय के लिए, और जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होता जाता है उसकी कंडीशन इम्प्रूव हो जाती है। घुटने मोड़ने के लिए मना किया जाता है।
नी की ब्रेस या नी मोबिलाइज़र भी दिया जा सकता है। जैसे जैसे कंडीशन में इम्प्रूवमेंट आता है धीरे धीरे लाइट एक्टिविटी से दोबारा मेन एक्टिविटी शुरू कराई जाती हैं। बहुत थोड़ी परसेंटेज केसेस में ये कंडीशन कुछ भी करने के बाद आराम नहीं मिलता है, तब उन रेयर केसेस के अंदर सर्जरी का एक ऑप्शन रखा जाता है। उन केसों के लिए सर्जरी का ऑप्शन होता है जहां बहुत लंबे समय तक medicine, anti inflammatory medicine, rest और बाकी सब चीज़ें ट्राई कर ली जाती हैं, उसके बाद भी आराम ना मिले तो तब बोला जाता है। ख़ास तौर से जब पेशेंट थोड़ा सा स्केलेटल मैच्योरिटी की तरफ होता है तब इस सर्जरी के लिए ज़्यादा बोला जाता है। साथ ही एक्सरे में देख लिया जाता है कि जो बोन के फ्रेगमेंटेड हिस्से होते हैं उनमें इस सर्जरी में यही होता है कि उस पर्टिकुलर पार्ट का जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं उसका रिसेक्शन किया जाता है, हटाया जाता है उसको। तो इस प्रकार से ज़्यादातर केसेस में ये बिना किसी सर्जरी के ठीक हो जाती है और रेयर केसेस में सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है।